Hello friends, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। तो गाइस, जैसा कि हमारी क्लास चल रही है आजकल फार्मा के प्रोडक्ट की पैकेजिंग डिज़ाइन की, तो मैं आज भी उसी रिगार्डिंग एक क्लास लेकर आया हूँ आज। लेकिन मैं डिज़ाइन नहीं बनाऊँगा, डिज़ाइन ऑलरेडी ये बना हुआ है। ये किसी पार्टी का डिज़ाइन मैंने पहले बनाया था। ये पार्टी इस शॉप को अमेज़न पर सेल करती है। मैं आपको इस शॉप का लिंक भी दे दूंगा अगर किसी को ये शॉप चाहिए रहेगा। ये शॉप हमारे पेट्स के लिए होता है, जैसे कुत्ता बिल्ली के लिए उनके जुएं हो जाती है, उसके लिए ये यूज में आता है। इसमें permethrin और एलोवेरा है इसकी कंपोजिशन। इसमें permethrin है थ्री परसेंट और एलोवेरा टू परसेंट है। तो चलिए गाइज, आज हम इसका मॉकअप बनाएंगे। डिज़ाइन तो ऑलरेडी बना हुआ है, काफ़ी पुराना डिज़ाइन मैंने बनाया था, तो आज मैं इसका मॉकअप बनाने जा रहा हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं हम। इसके लिए सबसे पहले मैं दिखा देता हूँ, ये मैंने बेस बनाया हुआ है, दो सोप ये रखे हुए हैं। इस तरह से हम इसको लुक देंगे मॉकअप में। <clears throat> ये मैंने सी डी आर बनाई है, इसमें दोनों ये अलग अलग हैं। अभी के लिए मैं इनको अनग्रुप कर देता हूँ। तो गाइज आप समझ ही गए होंगे अब हमें सबसे पहले क्या करना होता है हमारा मॉकअप बनाने के लिए। तो जो ये सी डी आर है, इसका सी डी आर का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और इस शॉप का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ये अमेज़न पर आपको मिल जाएगा, इसको भी ज़रूरत रहेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने क्या करना होता है, बैकग्राउंड को, इस बैकग्राउंड की हम एक कॉपी लेंगे, कीबोर्ड से प्लस प्रेस करेंगे और प्लस प्रेस करने के बाद जब ये कॉपी आ जाती है, इसका हम फिल ख़त्म कर देते हैं। ये फिल नन कर देंगे और सबसे पहले हम ये सेलेक्ट करेंगे साथ में सोप और कंट्रोल ई से इसको पी एन एक्सपोर्ट करेंगे पी एन जी में, पी एन जी में कन्वर्ट करेंगे। डेस्कटॉप पर हम करते हैं इसको, हम सोप टू पर कर रखेंगे।
ठीक है। और अभी इसको डिसलेक्ट करेंगे, इसको सेलेक्ट कर लेंगे, इसको साथ में, और इसको भी, इसको हम सोप वन करेंगे। ठीक है गाइज, अब हमने इसकी शेडो लेनी है, जो ये नीचे शेडो है, एक शेडो ये रहेगी और दूसरी एक ये यहाँ पर दिख रही है। दोनों को सेलेक्ट करेंगे और बैकग्राउंड को सेलेक्ट करेंगे इस तरह से, और कंट्रोल ई प्रेस करेंगे, पी एन जी यहाँ पर कन्वर्ट कर लेंगे। ओके, अब इसको डिलीट कर कर ये बैकग्राउंड हम इसको सिंगल जे पी जी में कन्वर्ट करेंगे। ये हम बी जी के नाम से बी जी एक्सपोर्ट कर लेंगे। ओके, अभी हम ये भी अभी कर लेते हैं। इसमें हमें क्या करना है, इसके आउटलाइन हटा देंगे पहले, और इस इसका फ्रंट हम एक्सपोर्ट कर लेंगे जे पी जी में, क्लिंटिक्स फ्रंट आर जी बी में करेंगे, और इसकी भी आउटलाइन हटा देंगे, और इसका साइड साइड नाम देकर इसको भी आर जी बी में, और इसकी कंपोजिशन इसको भी इसको कंपोजिशन कर कर एक्सपोर्ट कर लेंगे। ओके, अभी हम चलते हैं फोटोशॉप में। ये हमें उसके साथ में रखना है, ये मैंने पहले ही रखा हुआ है बनाकर इधर। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, डेस्कटॉप पर जाएंगे और बैकग्राउंड यहाँ से उठाएंगे इस तरह से, और फोटोशॉप में यहाँ पर ले लेंगे। और सबसे पहले अब नीचे आएगी हमारी शेडो, तो यहाँ से हम शेडो को ले लेंगे, एंटर करेंगे, डेस्कटॉप पर जाएंगे, सोप टू यहाँ पर रखेंगे और डेस्कटॉप पर सोप वन, इस तरह से हम कर लेंगे। अभी यह हमारा हो गया है।
इन दोनों को हम सेलेक्ट करेंगे, इनका ग्रुप बना देंगे, ऑब्जेक्ट। और अब हम क्या करेंगे, हमने बनाने हैं अब रेक्टेंगल, जिनको हम कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट कर कर उनके अंदर अपना डिजाइन रखेंगे। तो सबसे पहले हम एक रेक्टेंगल यहाँ पर लेंगे इस तरह से, ये हमारी ये वाली साइड आ गई। फिर एक यहाँ पर लेंगे इस तरह से, ये वाली साइड ले ली। और अब एक एक ये ले लिया हमने, ये फ्रंट हो गया। अभी इसके लिए एक फ्रंट ये हो गया और एक साइड ये वाली हो गई। ठीक है, इनको हम क्या करेंगे, सबको एक ग्रुप बना लेंगे, एडिट, और यहाँ पर जाकर इनका सबका नाम चेंज करेंगे। सबसे पहले ये वाला है, इसका नाम हम देंगे साइड वन, और इसको हम देंगे कंपोजिशन साइड, और इसके देंगे हम फ्रंट वन। ठीक है, और इसको हम देंगे, ये वाला है, इसको फ्रंट देंगे फ्रंट टू, और इसको साइड टू। ठीक है, सबको हम कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट कर लेंगे यहाँ से इस तरह से। ठीक है, अभी ये हो गया। सबको सेलेक्ट करेंगे, जैसे ये सेलेक्ट है शिफ्ट, तो शिफ्ट प्रेस करेंगे और इसको सेलेक्ट करेंगे तो ये सब सेलेक्ट हो जाएंगे। अभी इनका हम फिल कम कर लेंगे थोड़ा। कम करने के बाद एक एक करके ले लेते हैं, इसको ले लेते हैं, बाकी सबको हाइड कर देते हैं। कंट्रोल टी प्रेस करेंगे कीबोर्ड से और इसको लेकर आएंगे इधर, इस पर राइट क्लिक कर कर डिस्टॉर्ट करेंगे, यहाँ पर इसको सही से लगाएंगे इस तरह से, देख लेंगे थोड़ा भी। हम्म अभी इसको देखेंगे, ये भी इतना और इसको इसको यहाँ पर रखेंगे। ठीक है, एंटर करेंगे, इसको छोड़ेंगे। अब इसको एनेबल कर कर इसको सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल टी प्रेस करेंगे। इसमें ध्यान रहे ये पीछे वाला है। तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, अभी हमने एक गलती थोड़ी सी कर ली है, चलो कोई नहीं, इसको एंटर करते हैं, अभी अभी हो जाएगा। सबसे पहले क्या करते हैं, इसको हम डिसेबल कर लेते हैं। डिसेबल नहीं, इसको यहाँ से निकाल ही लेते हैं और ऊपर ले आते हैं और इसको अभी डिसेबल कर देते हैं और ये हम यहाँ पर रख देते हैं। ठीक है, हाँ, डिसेबल कर दिया। अभी इसको हम इस, इस पर हम वर्क कर रहे हैं, तो इसको कंट्रोल टी प्रेस करेंगे, राइट राइट क्लिक कर कर यहाँ पर डिस्टॉर्ट करेंगे और इसको भी इसी तरह से इसकी सेटिंग कर लेंगे। इसको यहाँ पर और इसको इधर। ठीक है, एंटर करेंगे, ये हो गया। अभी इसका फ्रंट, इसको सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर इसको सेलेक्ट कर कर कंट्रोल टी प्रेस करेंगे। इसी तरह से इसकी भी डिस्टॉर्ट कर कर इसको भी सेटिंग कर लेंगे इसकी। अगर आपको लगे कहीं पर बाहर निकल रहा है आपका ये रेक्टेंगल जो स्मार्ट ऑब्जेक्ट हमने बनाया हुआ है, तो आप इसको मास्क भी कर सकते हैं। नहीं तो अगर नहीं निकल रहा है, आप ठीक से सेटिंग कर रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है फिर तो। ठीक है, ये हो गया। अभी ये जो दोनों वाले हैं दूसरे वाले के हैं, तो इसको हम इस तरह से यहाँ ऊपर रख लेंगे। आ, इसको इसका ग्रुप अलग बनाएंगे, ऑब्जेक्ट टू कर कर, और इन दोनों का अलग ग्रुप बनाएंगे।
एडिट टू कर कर, ठीक है। इसमें अब इसको right click control T press करेंगे और राइट क्लिक कर कर डिस्टॉर्ट कर लेंगे। इसी तरह से बाकी सब की तरह इसकी सेटिंग कर लेंगे। ठीक हो, अब इसको इसको भी इसी तरह से कंट्रोल टी राइट क्लिक किया, डिस्टॉर्ट भी। एक मिनट, इसका थोड़ा सा कलर हम डार्क डार्क कर लेते हैं ताकि हमें सही से दिख जाए। ठीक है, इसको कंट्रोल टी करेंगे, ठीक हो गया। यहाँ पर हमें थोड़ी सी, हाँ अभी क्लियर दिख रहा है, ठीक हो गया। अभी क्या करेंगे, हम इन दोनों को सेलेक्ट करेंगे और इनका फिल कर देंगे और इनको तीनों को सेलेक्ट करेंगे, इनका भी कंप्लीट कर देंगे इस तरह से। अब हम देख रहे हैं कि यहाँ पर थोड़ा वाइट दिख रहा है तो इसको हम सही करेंगे। यहाँ पर ये दिख रहा है तो हम इसकी साइड को कंट्रोल टी करते हैं और राइट क्लिक कर कर थोड़ा इस तरह से इसकी, ठीक हो गया। चलो इतना चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, अभी क्या करना है हमने, अभी इसको यहाँ पर रख लेते हैं। ठीक है, ये दोनों हो चुके हैं नीचे वाले पर, इस पर कंट्रोल कर कर रखेंगे यहाँ पर, नहीं सॉरी इफेक्ट्स हम बाद में लगाएंगे, सबसे पहले हम डिजाइन प्लेस करेंगे अपना। तो यहाँ पर हम साइड वन में इस रेक्टेंगल में अंदर जाएंगे और विंडो डी से आएंगे हम डेस्कटॉप पर, और यहाँ पर हम देखेंगे साइड में ये साइड है हमारी, तो इसको हम इस तरह से शिफ्ट के साथ इसको रोटेट कर लेंगे और इस तरह से एंटर, कंट्रोल एस से सेव और इसको हटा देंगे। ये हमारा आ गया, ठीक है। अभी इसका कंपोजिशन साइड विंडो डी से, अब ये भी इस तरह से एंटर सेव, ये हटा देंगे, ये भी हमारा आ गया, ठीक है। अभी हमारा फ्रंट विंडो डी और ये हमारा फ्रंट आ गया। इसको भी यहाँ पर कंप्लीट करेंगे, एंटर सेव और ये यहाँ पर हमारा, ठीक है। अभी ये हो चुका है। सेकंड वाले में चलेंगे, फ्रंट टू एंटर, इसी तरह से इसी में भी इसको हम थोड़ा रोटेट करेंगे इधर साइड में, सेव कर देंगे, ये हो गया, ठीक है। ये हमारा फाइनल हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, हमको इस पर लगाने एफ एक्स। तो एफ एक्स लगाने के लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, हम इस वाले पर लगाएंगे तो इसके ऑब्जेक्ट में जाएंगे, कंट्रोल के साथ इसको सेलेक्ट करेंगे, ये सिलेक्शन बन गया यहाँ पर। इसका सिलेक्शन बनने के बाद हम इसी को सेलेक्ट करके कंट्रोल जैसे तीन कॉपियाँ लेंगे, एक दो तीन, इस तरह से इन तीनों को यहाँ ये एडिट वन और टू के बीच में जब ये डबल लाइन यहाँ पर देखो हो रही है, इस तरह से यहाँ पर छोड़ देंगे और इसको यहाँ लाकर ग्रुप कर देंगे। इसका हम ग्रुप बनाएंगे एफ एक्स वन, ठीक है। इसको हम शेडो नाम देंगे, इसको मिड टोन और इसको लाइट, ठीक है। इन दोनों को हाइड करते हैं। सबसे पहले इसको हम इसका ब्लेंड मोड चेंज करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे और इसमें जाएंगे, इसका ब्लेंड मोड लीनियर बर्न कर कर इसकी थोड़ी हम यहाँ से एडजस्टमेंट और लेवल इस तरह से, ओके। और लाइट, इसका ब्लेंड मोड स्क्रीन करेंगे, इमेज में जाएंगे, एडजस्टमेंट में जाएंगे, लेवल में जाएंगे और इसको इस तरह से यहाँ पूरा लेकर यहाँ इधर लाएंगे और हल्का सा इसको ठीक हो गया, ओके करेंगे। ये हो चुका है। अब सेकंड वाले में हम करना है, ये ऑब्जेक्ट में जाएंगे, कंट्रोल के साथ ये सेलेक्ट करेंगे, सिलेक्शन बन चुका है। इसको सेलेक्ट कर कर कंट्रोल जे प्रेस करेंगे तीन बार, एक दो तीन, और ये तीन कॉपियाँ सबसे ऊपर लेकर जाएंगे इसके ऊपर। ठीक है, इन तीनों का ग्रुप यहाँ पर एफ एक्स टू, इसका नाम शेडो, मिड टोन, लाइट, दोनों को हाइड करेंगे। सबसे पहले इसको हम मल्टीप्ले ब्लेंड मोड करेंगे और इसको लीनियर वन, इमेज में जाएंगे, एडजस्टमेंट, लेवल एडजस्टमेंट, और थोड़ा इसका इस तरह से लेवल कर लेंगे। ठीक है, ओके कर देंगे। अपने अकॉर्डिंग जैसा आपको लगे वैसा कर लेना, मैं तो फिलहाल अपने अकॉर्डिंग कर रहा हूँ। इसका ब्लेंड मोड हम स्क्रीन करेंगे और इमेज में एडजस्टमेंट, लेवल, और इसको लेकर जाएंगे यहाँ तक, हल्का सा इसको, ठीक हो, इसको ओके करेंगे। ये हो चुका है फाइनल। अभी हमने क्या करना है, बैकग्राउंड लगाना है। तो बैकग्राउंड लगाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर सेलेक्ट कर कर ये शेडो है जो सबसे नीचे है, तो शेडो के ऊपर हमने सॉलिड कलर लगाना है और उसको ब्लेंड मोड उसका चेंज करना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सॉलिड कलर यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से इसमें से कोई भी कलर सेलेक्ट कर लेंगे। ये ये वाला कर लेंगे, नहीं ये ज़्यादा सियान ज़्यादा बेटर लग रहा है, इसको थोड़ा लाइट कर देंगे, ये सही लग रहा है, क्या करेंगे। और इसका ब्लेंड मोड यहाँ से लीनियर बर्न कर देंगे और ये आपका बन चुका है। और एक चीज़ और, जो मैंने सोप बनाया था वो हमने इस पर लगाना है। तो हम क्या करेंगे, मैंने उसकी पी एन जी बनाकर डेस्कटॉप पर रखी हुई है, ये यहाँ पर रखी है, तो इसको यहाँ ले आएंगे और एंटर कर लेते हैं, इसको सबसे ऊपर लेकर आते हैं। हाँ, इसको इस तरह से यहाँ रख लेंगे।
अब हमको बैकग्राउंड का कलर इसके अकॉर्डिंग कर देना चाहिए। हाँ ये सही है, ठीक है। और हमने क्या करना है, इसको भी शेडो देनी है, तो एक हम यहाँ पर न्यू लेयर लेंगे इस तरह से, और यहाँ पर हम कलर सिलेक्ट कर लेंगे। ये डार्क कलर यहाँ से इसका सेलेक्ट कर लेंगे, थोड़ा और डार्क यहाँ नहीं, हाँ ये हम सेलेक्ट कर लेंगे। और ब्रश टूल लेंगे, और ब्रश टूल लेने के बाद हम ऑपेसिटी इसकी थर्टी फाइव कर लेंगे और फ्लो इसका सिक्सटी करेंगे। ऑपेसिटी कम करेंगे और थोड़ा फ्लो भी इसका कम करेंगे, ठीक है। इतना इसको यहाँ पर हम इतना काफ़ी है, ठीक हो गया गाइज। ये हो चुका है फाइनल। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो कमेंट कर कर बताइए। अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। और अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।
Your team bluffing, my squad, we all dream crushing. We ain't rushing, no discussion. All I know is I was made for this, paid for this, yeah, I slaved for this. Been down and I'ma get it right. Dead on sight like.